आप लोगों ने बहुत से ठगों के किस्से सुने होंगे। कई ठगों पर तो मूवीज भी बनी है, लेकिन कई ठग ऐसे शातिर होते हैं कि उनके कारनामों को सुन जहन में सिर्फ और सिर्फ एक ही सवाल आता है कि आखिर इन्होंने ये किया कैसे होगा। ऐसा ही एक मामला सामने आया है तमिलनाडु से, जहां तीन लोगों ने मिलकर भारतीय स्टेट बैंक यानी एसबीआई की ब्रांच खोल रखी थी। और ये कुछ दो या तीन दिन से नहीं, बल्कि पिछले तीन महीनों से उनके द्वारा एसबीआई की फर्जी ब्रांच चलाई जा रही थी। हालांकि तमिलनाडु पुलिस ने अब इन लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। तमिलनाडु पुलिस ने बताया कि एक असामान्य अपराध में भाग लेने के आरोप में पनरुति के तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया है। तीनों तीन माह से भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई की नकली शाखा चला रहे थे। गिरफ्तार किए गए लोगों में एक पूर्व बैंक कर्मचारी का बेटा भी शामिल है। बिजनेस स्टैंडर्ड के मुताबिक पुलिस ने बताया कि आपराधिक गतिविधि का मास्टरमाइंड कमल बाबू था। कमल बाबू के माता पिता दोनों ही पूर्व बैंक कर्मचारी थे। उसके पिता की 10 साल पहले मृत्यु हो गई थी, जबकि उसकी मां दो साल पहले एक बैंक से रिटायर्ड हो चुकी थी। वहीं एक व्यक्ति पनरुति में प्रिंटिंग प्रेस चलाता था तो तीसरा व्यक्ति रबर स्टैंप छापने का काम करता था। तीनों में से एक व्यक्ति प्रिंटिंग प्रेस चलाता था, जिसके यहां से बैंक से जुड़े सभी नकली दस्तावेज छापे जाते थे। इसके साथ ही रबर स्टैंप वाली दुकान से बैंक के स्टैंप आदि तैयार करके लगाए जाते थे, ताकि लोगों को इसके फर्जी होने का शक पैदा ना हो पाए। नकली शाखा तब जाकर संदेह के घेरे में आई जब एक एसबीआई ग्राहक ने पनरुति में शाखा को देखा और असली एसबीआई शाखा के ब्रांच मैनेजर से इसकी शिकायत की। नई शाखा के बारे में जानने के बाद एसबीआई जोनल अधिकारी भी चौंक गए। इसके बाद कार्यालय ने बैंक मैनेजर को इसकी जानकारी दी। जब इस बात की जानकारी बड़े अधिकारियों को हुई तो उसकी जांच करने के लिए उन्होंने उस स्थान का दौरा किया। देखने में वह बिल्कुल एसबीआई की ब्रांच की तरह थी, जिसे देख सारी धोखाधड़ी सामने आ गई। फिर अधिकारियों ने पुलिस को इस फर्जी एसबीआई की धोखाधड़ी की जानकारी दी, जिसके बाद पुलिस ने सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। इस खबर से जुड़ी अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। एक बार फिर से लौटेंगे एक नई अपडेट के साथ।